नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे एक नया scholarship के बारे में जिसका नाम है LEF Scholarship. जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा scholarship है जिसमें स्टूडेंट को पाँच हज़ार रुपया का scholarship का अमाउंट है। ये कोई गवर्नमेंट नहीं, ये private scholarship है। तो अगर आप लोग कोई भी गवर्नमेंटल scholarship के अप्लाई किए हैं जैसे NSP, कल्याण, यूपी, बिहार, फिर भी आप इस scholarship को अप्लाई कर सकते हैं। तो कौन स्टूडेंट एलिजिबल है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में हम आप लोग को बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। और एक बात बता दो, अगर आप लोग टेलीग्राम यूज करते हैं तो हम लोग टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि वहाँ पर भी जो भी नया अपडेट आता है scholarship रिलेटेड तो सबसे पहले टेलीग्राम पर अपडेट करता हूँ। चलिए भी बात करते हैं LEF Scholarship के बारे में। तो देख सकते हैं इसके जानकारी यहाँ पर हिंदी में आर्टिकल लिखा हुआ, आके आप लोग पढ़ सकते हैं। अभी बात करता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का कि कौन क्लास के स्टूडेंट एलिजिबल है। उसके बाद बात करूंगा, देख सकते हैं पाँच हज़ार का scholarship है, पहले ही बता दिए। उसके बाद बात करूंगा डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए और कैसे अप्लाई करना है, उसका फुल प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा स्टूडेंट का अप्लाई करने के साथ साथ। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा, अगर एलिजिबल होते हैं तो जरूर अप्लाई कर देंगे, क्योंकि private scholarship है। अगर आपका मेरिट बन जाता तो आपको पाँच हज़ार रुपया का scholarship मिल जाएगा। चलिए अब आगे बात करता हूँ। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप लोग देख सकते हैं वैसा स्टूडेंट एलिजिबल है जो स्टूडेंट क्लास एट में अभी पढ़ाई कर रहे हैं, क्लास नाइन्थ में और टेंथ में, क्लास नाइन टेन एट, यही तीन क्लास के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अदर स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसका गार्जियन का एनुअल इनकम साढ़े तीन लाख, लगभग तीन लाख साठ हज़ार से जैसे कम हो सालाना, इनकम सर्टिफिकेट बना है या फिर कोई भी अदर प्रूफ जो साढ़े तीन लाख रुपये से ज़्यादा जैसे ना हो गार्जियन का फैमिली इनकम। और ये जो scholarship है सिर्फ गर्ल्स स्टूडेंट के लिए है, जो स्टूडेंट गर्ल्स स्टूडेंट है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। अभी डॉक्यूमेंट्स का बात करता हूँ, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। फिर तो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड तो देख सकते हैं, एप्लीकेंट्स फोटो, स्टूडेंट का फोटो चाहिए, आइडेंटिटी कार्ड प्रूफ जैसे Aadhaar card, PAN card, voter card, अगर जो भी बना है ऐसे स्टूडेंट है टेंथ तक तो आधार कार्ड के अलावा और कुछ होगा नहीं, तो आधार कार्ड आप लोग देंगे आइडेंटिटी प्रूफ में। एड्रेस प्रूफ में भी आधार कार्ड को देख सकते हैं या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा उसको डाल सकते हैं। इनकम सर्टिफिकेट चाहिए स्टूडेंट का, पासबुक अगर है तो, या फिर गार्जियन का भी पासबुक इसमें चल जाएगा। बहुत ऐसे स्टूडेंट एट नाइन टेन में है जिनका पासबुक ही नहीं बनाए हैं, ऐसे तो अभी फ़िलहाल सब कोई बना चुके हैं, लेकिन अगर ऐसा कंडीशन में है कि पासबुक नहीं बनाए तो अपना फादर्स का या मदर्स का पासबुक को दे सकते हैं, जिनका नाम इस scholarship form भरते टाइम मांगा जाएगा, जैसे फादर्स नेम, मदर्स नेम, तो जिनका नाम रहेगा किसी एक पेरेंट्स का पासबुक को दे सकते हैं, मतलब बैंक अकाउंट डिटेल्स। पिछले साल का मार्कशीट लगेगा, जैसे नाइन्थ में है तो एट का मार्कशीट, एट में है तो सेवन्थ का, और अगर टेंथ में है तो नाइन्थ का मार्कशीट। अगर प्रमोटेड हुए हैं तो मार्कशीट का जरूरत नहीं, उससे जस्ट पिछले पिछले का चलेगा, क्योंकि अभी कोविड में बहुत स्टूडेंट प्रमोटेड हो रहे हैं तो उन लोग का प्रीवियस का मार्कशीट रिक्वायर्ड नहीं है। आप स्कूल से लेटर पैड में लिखवा कर भी फॉर्म को भर सकते हैं।
करंट फी रिसिप्ट, फिर जब फॉर्म अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा उसमें आप लोगों को बता दूंगा। करंट फी रिसिप्ट मतलब एडमिशन लिए है स्कूल कॉलेज में, कुछ तो फी मिलता, मतलब रसीद तो देता ही है, तो करंट फी रिसिप्ट आपको यहाँ पर लगेगा। अगर स्कूल कॉलेज में पढ़ाई करें वहाँ बोनाफाइड सर्टिफिकेट या फिर इंस्टीट्यूट का लेटर पेड में आपको लिखवाना है कि सुप्रमाणित किया जाता है तो ये स्टूडेंट इस स्कूल में इतना कक्षा में पढ़ाई कर रहा है। इसी तरह बोनाफाइड सर्टिफिकेट स्टूडेंट का लगेगा। डोमिसाइल और अदर डॉक्यूमेंट अगर मांगा जाएगा तो आप दे सकते हैं। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो चलिए अप्लाई का प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ पर हाउ कैन यू, यहाँ पर हाउ टू अप्लाई का ऑप्शन दिया गया है, अप्लाई लिंक भी दिया गया। न्यू रजिस्ट्रेशन में आपको क्लिक करना, फर्स्ट टाइम आप है तो। उसके बाद यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन में जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। फर्स्ट टाइम अप्लाई करेंगे तो आपका पूरा नाम यहाँ पर आधार में जैसा हो वैसा नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी और पासवर्ड फिलअप फिलअप करेंगे। दो तीन बार नया पासवर्ड जनरेट करेंगे, जैसे नाम at the rate one two three hash one two three, और यहाँ पर एग्री करके सबमिट करेंगे। उसके बाद क्लिक है टू लॉगिन करेंगे आईडी बनने के बाद। फिर जो ईमेल आईडी डाले वो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल के आपको लॉगिन कर लेना। उसके बाद आप लोग इस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा, इसमें पूरा प्रोसेस बताया गया किस प्रकार आपको scholarship को अप्लाई करना है। तो बस फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही जानकारी देना था। इस scholarship का लास्ट डेट एक फरवरी तक है, हो सकता है डेट आगे एक्सटेंड करे, जो भी अपडेट आएगा इसी वेबसाइट में अपडेट हो जाएगा, आके आप लोग चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।